आप किमत लोग आ गई ये स्सी अटा की वही पुरानी टीम जिसने कराये थे पिछले वर्थों में सेक्डो सलक्सन तो जी हाँ हम सब लेक आ रहे आप सभी के लिए स्सी सी एक्सेसल एक्जाम की संजीब तो जुड़िया हमारे साथ एक बज़े जी के ज्येश की अपनी सारी समस्याओं को खतम करने के लिए दो बज़े अगर आप रीजनी में फसते हैं किसी भी चीज में तो उसको दूर करना है दो बज़े तीन बज़े मिलेंगे हम लोग इंगलिस के डर को दूर करने के लिए और चार बज़े मैस की कल्कुलेशन को अच्छा करने के लिए और पांच बज़े मिलेंगे विज्ञान की सारे एक्सपेरिमेंट्स को जानने के लिए तो जोड़िए हमारे साथ SSC Adda 24-7 यूट्यूब चैनल ऐसे ही बहुत सारे सवाल होंगे आप कीमत में लोग आ गई है SSC Adda की वही पुरानी टीम जिसने कराये थे पिछले वर्सों में सेक्डो सलक्सर तो जी हाँ हम सब लेक्यार है आप सभी के लिए SSC CSSL exam की संजीव तो जोड़िया हमारे साथ एक बज़े जीके जीएस की अपनी सारी समस्याओं को खतम करने के लिए दो बज़े अगर आप रीजनी में फस्ते हैं किसी भी चीज में तो उसको दूर करना है दो बज़े तीन बज़े मिलेंगे हम लोग इंगलिस के डर को दूर करने के लिए और चार बज़े मैस की कल्कुलेशन को अच्छा करने के लिए और पांच बज़े मिलेंगे विज्ञान की सारे एक्सपेरिमेंट्स को जानने के लिए तो जोड़िये हमारे साथ ससी अड़ा 24-7 यूट्यूब चैनल नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी मैं आपका दोस्त पवन मुरल आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार एससे अड़ा 24-7 यूट्यूब चैनल पर उमीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे बच्चो और बहुत ही सांदार सी आज की किलास होने वाली है जहाँ पर प्यारे साति हो मैं आपको कराने वाला हम बहुत संदर्ची किलास और उसคलास में आज का टोपी होगा भारत में पृथम पृरुस और अगर क्लास पूरी हो जाती है बच्चो तो इसके बाद हम दूसरे टोपिक की दरभी मूव करेंगे भारत में पिर्थम महील आए तो सभी बच्चे एक बार प्यारे बच्चो जल्दी से वीडियो के लिंक को कोपी करो और तुरंट सेर कर दीजेगा कौन-कौन बच्चे हमारी क्लास में आ चुके हैं मदू आ चुके हैं संध्य आ चुके हैं किट्टू आ चुके हैं और बच्चो कलपना नानू नवीन गुजर बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया मनी सोनी मुसकान चोदरी और बच्चो सतीज तिवारी सबी आप बच्चों का स्वागत है आपके अपने परिवार में बच्चों और आज एक बहुत सांदार सी गिलास जहां पर हम करेंगे प्यारे साथियो भारत में पिरतम पुरूज अगर आपके पेपर में कुश्चन आना होगा तो वो इनी कुश्चनों से आएगा बेटा ये बच्चों कुमारी का UPSC लवर सब का नाम ले लिए इस सजाद नाम नहीं लेने और बाद में नाम ले लेंगे ठीक है तो बच्चो अगला पॉइंट अमीत कुमार जी आ चुके है कह रहे हैं सब्सक्राइब कर लिजेगा कुमारी प्रियंका चोधरी जल्दी से आपको क्या करना है चैन क्या सब्सक्राइब नहीं किया है चलिए आण लेने से लग्सान नहीं होते उनना तयाप मोटिय जबंड़ टिंस यह बारन अगे यह सवाल आपके कहां कहां पूचा गया जहां न सब्सक्राइब है स्हसल में पूचा जा चुका है चुका है जीडी दो हजार ते बाइस के एक जाम में आ चुका है यही एक सवाल कि बताइए भारत में पिर्थम प्यारे बच्चो पिर्थम गवर्नर जर्नल कौन हुआ करता था तो जल्दी बसे बताओ ना चुका हाँ कल रिकोड़ किलास थी अब जल्देट फैनल की बात करूंं तो बच्यों भारत में पिर्थम गवर्नर जर्णल ते लाड विलियम् वें बेंटिंग हो कौन थे पहरे साथी हो लाड विलियम् बेंटिंग आज मैं आपको लाड विलियम् यह है जिनोंने भारत में दो काम किये थे और इनमें से एक पहला काम जो सब से ज़्याद इइम्पो deve अब को बताना सती परता को बेन कब किया गया था सती पिरता को फिर्तीबंद कब किया था बताओ बच्चो एक नंबर बिल्कुल पक्का है आज की किलास से अगर तुमने ये पूरी किलास कर ली तो एक नंबर तुम्हारा पक्का है मैंने सवाल पूचा है कि सती पिर्था को कब बेन किया गया था जवाब दो यानि कि राजा राम मोहन राय के सहयोग से 1829 में भारत में क्या हुआ था सती पिरता को बेन किया गया था तो 1829 आपका बिल्कुल सही होगा मेरी प्यारी गुडिया बिल्कुल सही जवाब हो गया अगला देखे अगला सवाल क्या कह रहा है अगला सवाल कह रहा है भारत का अं पूरी डिटेल आपको बताऊंगा इनके बारे में थोड़ा सा बताई है गुरुजी ये कौन थे कि जो भारत के अंतिम गवर्नर जर्नल रहे हूं और फर्स्ट वाइसराय रहे हूं तो बेटा ये कुन थे तो आप समय से अगर किसी को ना पता हो तो लिख लो गुरुजी ये रहे थे आपके लाड़ के निंग कौन रहे थे लाड़ के निंग रहे थे अब बच्चो आप अच्छे तरीके से जानते हैं लाड़ के निंग से रिलेटिड कौन कौन से पॉइंट पूइंट पूइंट पूछ जाते हैं ये रहा लाड़ के निंग का चेहरा आप इनको भ देख लिजेगा जरा आप से एक बात और बता दूं बच्चो हमारी इस किलास को देखकर कई बच्चे तो भग जाएंगे यार गुरुजी तो उप्सन से करवाई निरे मैं कैसे तुक्का मारों इसका यह होगा इसका भी होगा बच्चो आज की किलास यह उन सभी बच्चो के लिए है मैं फिर से बता दूं जो पहले से तयारी कर चुके हैं या जिनोंने तयारी नहीं भी किये कुछ एक्स्ट्रा सीखना चाहते हैं तो यह किलास उन के लिए उन बच्चो के लिए नहीं अरे यार ओप्सन नहीं है मैं तो विद्वा विवाहा पुनर विवाहा लिख लो दोस्तों विद्वा विवाहा पुनर विवाहा पुनर विवाहा का पासु वाधा तो आप लिख लिजेगा 1856 में विद्वा विवाहा पुनर विवाहा का पासु अगुरुजी 1856 में दूसरा पॉइंट मैं आपको बता दू मे 157 की किरांती कहां से शुरूई थी पहला सवाल दूसरा आपको बता दूं दूसरा पॉइंट सुनिए हाई कोट एक्ट हाई कोट एक्ट कप पारित हुआ था भारत में IPC and CRPC ये किस के समय में लागू हुई थी ऐसे ऐसे जब सवाल पूछता है ना अगरामनर तो दिमाग की भणता ही बन जाती है यार यह तो किसी ने पढ़ाए नहीं थे तो मैंने एक सवाल आपसे पूचा है कि 1857 की किरांती कहां से शुरू ही थी इसका जवाब है क्या तुमारे पास तुम्हारे लिए तो लेकिया हूँ भारत का अंतिम वाइसराय कौन है यार गुरुजी यह क्या सिस्टम है कभी गवर्नर जनरल ले आते हो क्या पढ़ारे वास तुम्हारे जो डाउट है ना कि कौन गवर्नर जनरल बना कौन वाइसराय बना पहला कोन था दूर कर दूंगा यह डाउट दूर करतूंगा अंसु का पटेल अनुसा पटेल जो तुम्हारा जो भी नाम है प्यारी गुडिया घलती से जवाब देना जरा भारत का अंतिम वासराय कौन था गुरुजी यह तो मुझे नहीं पता मुझे तो पिरतम का नहीं पता यह तुम अंतिम भी भांडरेवर्स आए लिकलो बिटा इन्नों ने गांधि जी को क्या कहा था वान मैं बांडरी फोर्स काहा था एक बात ओर धाम रखना जिस समय गांधी जी जिस समय सुरी भारत आजाद हुआ था तो उस समय वाइसराय कॉन तो बेटा लाड माउंट बैटन रहा है अगर मैं बात करूँ भारत की आज़ादी की डेट क्या है तो अप अच्छे तरीके से जानते हो हमारा भारत देश का बाजाद हुआ तो हमारा भारत देश 15 अगास तुली सो सहतालिस के दिन आजाद हुआ यह भी आप अच्छे से जा क्लास आपको कैसी लग रहे कि मैं आपको डिटेल साथ के साथ बताता चलना हूं सच बताना यार यहां पर लगबख 500 बच्छे देख रहे मुझे पांसो के पांसो कोई कमेंट से यह कि बिना ओप्सन की जो क्लास है मैं चाहता हूं वनना तुक्का तो आप लगाई सकते थे कि सका है इसका भी आज आपको कैसा लग रहा है यह बता हुजरा यह श्टैटिक जीके का जो पोर्षा नहीं मैं आप एक नमबर आज लेकर जाएंगे यह किलाज आपको कैसी लग रहे यह बता दो जरा जल्दी करके बताएंगे बच्छो बताये दोस्तों यह कैसे लग रहा है आपको देखे अगर ओप्सन होते तो तुम लोग तुक कभी लगा सकते थे सर इसका यह इसका भी एसका सी यह लेकिना जोप्सन नहीं है आपको ना थोड़ा दिमाग चलाना पड़ेगा यार ठीक है चले अगला पॉंट देखिए अगल विदाउट ओप्सन में आज पढ़ाने वाला हूँ दोस्तों यह ध्यान रखो स्वतंतर भारत के गवर्नर जेनल कुन थे हैं गुरु जी यह तो बड़ा खतरनाक सवाल आ गया स्वतंतर भारत के बताने चलो ठीक है तो भारत कब स्वतंतर हुआ पहला सवाल तुम्हें बत गोपालाचारी क्या नाम ता दोस्तों उनका सुरी अगर भारतिय पूचे अगर यह पूचे भारतिय अगर आपसे पूचे भारतिय कौन थे अंतिम फिर्थम भारतिय पूचे ठीक है तो उनका नाम था सी राज गोपालाचारी सी राज गोपालाचारी ठीक है और अगर तो समय ते लिड़ाइब कुए अगला सब्सक्राइब बाइब सवार्त ता ॉपालेर्टाइब पिर्तम तो अंतिम मर्टर्फ बारत ये सवाल कंफ्यूज करने वाला यहां बच्चे कहते हैं तो लाडमाउंट वैटं था, यो नी morbcoming पढ़ा है इसके बारे में तो मुझे सारी चीजे पता हैं यह थे लाड़ मांट वेटन नहीं यहीं तुम गलती कर बार रहे हैं वच्छो कि जो स्वतंत्र भारत के अरे भईया हम स्वतंत्र कब हुए हैं 1947 में तो भईया आपको बता देना चाहता हूँ और बजरंग दलवाले भाई मेरे यह कौनते तो यह थे आपके सी राज गोपलचारी जी यह आपके रहे हैं बच्छो पिर्थम भारती है वे अंतिम भारती है इनके बाद में कोई नहीं बना और इनसे पहले कोई भारती नहीं बना यह पॉइंट आप जहान रखेगा यह रह तो आप सभी जनते हैं कि हमारे देश के पिर्थम राष्ठ पति को थे भी 125 पताईं तो बताई ऐब राष्ठ पती को थे तो दो सम राष्ठ पति को नहीं तो बताव या फिर तम राश्टपती कौन थे अरे भाईया यह को पूछने वाली बात है गुरुजी दुपकाओ या कुछ भी करो वो तो हमारे देश के राश्टपती नाम बात कर रहे हैं डॉक्टर राजंदर पिरसाद जी की किसकी बात करें डॉक्टर राजंदर यह दो बार क्या बनें बिटवा यह दो बार राश्टपती बने हो यह बात यहां रखना आप से पूछ लेगा कि हमारे देश में एक मात रिवक्टी जो दो बार राश्टपती बने हैं वो कून थे वह हमारे देश के भईया राश्टपती राजंदर पिरसाद जी ते और ये भी आपको बतादों यह बिहार के रहने वाले थे कहां के बिहार के अगला स्वाल आपके स्क्रीन पर यह राह वचो उच्च हमें अग अगरा सवाल भारत के पिर्थम बिना option के तुम्हारा दिमाग के पढ़ते आज खुल रहे होंगे यार इसका यह भी हो सकता वो भी हो सकता तुक्का नहीं लगेगा तुक्के वाले आज गए आज तुक्के वाले गए बच्चो कि भारत के पिरता मुसलिम राष्ट्पति कौन थे देखिए मैं यहां पर गया आप ध्यान नखेगा पहले का नाम जाकिर उसेल यह बात जो बैटा लिख रहा हूं इनको में लिखलो नोट गर के आज तक कितने मुसलिम राष्ट्पति बने पहले जाकिर उसेल दूसरे का नाम क्या था बिटा दूसरे का नाम ता आपका फकरूदीन अली एहमद फक आप सभी जानते हैं एपी जे अब्दुलकलाम यह आज तक भारत में कुल मुसलिम राष्टपती बने अब बताओ ओप्सन वाली क्लास में क्या इतने सारे पॉइंट के लिए रोपाते नहीं हो पाते कभी भी अब मैं आप से पूछ रहा हूं भारत के पहले ऐसे राष्टप जिनने मिसाइल में कहा जाता है वो कौन थे जरह बताई ये बच्चो भारत के ऐसे कौन से राष्टपती थे जिनने क्या कहा जाता है बिटा मिसाइल में कहा जाता है तो आपको बता दूंते को सबसे पहले बने जाकिर उसेन पहले मुसलिम दूसरे बने फकुरुदीन अलि यह राजनितिक राष्टपती भी थे क्योंकि इनका राजनिती से कोई मतलब नहीं रहा है चलिए यह रहा जाकिर उसन साहब आगे और यह रहा जाकिर उसन जी का फोटू यह देखो जाकिर उसन जी कितने अच्छे लग रहे हैं यहां पर चसमें लगा हुआ है बढ़िया मेरी क्लास में 700 बच्चे से ज्यादा देख रहे हैं और जवाब कितने देरें जवाब देरें मातर 208 बच्चे इसका मतलब और सब लड़्डू की तरह बैटे ममें हम पर तो आताई निये यह जाल पापा अमने जान दे आज पढ़ाने दो गुरू जी को वही बता देंगे संजीते इनके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा थोड़ा सा डिटेल सुन लिजेगा ये एक मातर ऐसे भारती हैं इनके बारे में थोड़ा सा सुन लो ये एक मातर ऐसे भारती हैं जो दो बार उपराष्ट पती बने हो दो बार उपराष्ट पती बने हो पिलस एक मात में भारत रतन मिला हो ये बेटा ध्यान रखना भारत में एकलोते ऐसे व्यक्ति हैं जो राष्टपती भी रहे उपराष्टपती भी रहे कल तो रिकोर्डिंग किलास थी गुरुजी अरे यार आज पर आओ कल पर क्यों जा रहे हो अब यहां देखो दो बार उपराष्टपत जी यह रहा डॉक्टर रादा किर्सन जी का फोटू आप देख लिजेगा पूरा मजा ना जाए क्लास में तब कहना तब कहना कि हाँ गुरुजी आज हमें सब कुस्वाज में आ रहा है आपको फोटू भी दिखा के चलना हूँ इसलिए ताकि अगर तुमें कभी यह मैं आ लग रहे हैं अरे बाबा जी तो प्यारे दोस्त इसलिए में तुमें बता दू तो हर्स बताँ वेटा कैसे करें दिल्ली पुलिस का भैच तो यह जो बाबा जी आपको दिखाई देर हैं हमारे देश के पहले उपराष्ट पती दूसरे राष्ट पती उनी सुच्वान में भारत रहतन जिनका नाम ता व्यारे बच्चो डॉक्टर सर पली राधा किरसन अगला देखिए अगला पॉइंट आपके सामने भारत के प्रतम प्रधान मंत्री कौन यह आप सभी जानते हैं यह आम तो सवाल नहीं बताए तो छोड़ आगे चल दे कोई दिक्कत वाली बात हैं हम पूछे कौन है गुरुजी हमको फोटो देखा नहीं लग रहा है तो इसलिए मैंने प्यारे साथ यह आपको इनके फोटो के साथ में अमता स्लाइड के साथ में आंसर भी इसलिए लगा रहा हूं ताकि आप लोग याद कर सको इन देखके पहचान भी सको कि यह कौन ह हैं कभी मानलो तुम्हें फोटो दिख जाए और आपसे पूछे कौन है बताईए नहीं गुरुजी हम तो नहीं पहचान पा रहें यह कोन है और हम पूछे भारत के प्रदान मंत्री कोन थे पहले गुरुजी नहें पता यह कौन है तो बाबु इसलिए तुम्हें मैं इनके फोटू भी दिखा के चलना हूं कभी आपका गलत ना हो जाए ठीक है अगला सवाल देखे अगला सवाल क्या कहता है भारत के प्रता मुख प्रधान मंत्री और गिराया मंत्री कौन थे तो भाजी इनके बारे में तो आपको बता दें थोड़ा सा यह थे आपके सर्दार वल्मभाहे पटेल कौन थे सरदार सब्लमभाहे पटेल चलो इनके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं आपको सरदार काुन के भारत का एक करन हो पाया था यह थे वीपी मैनन थे और बच्छों आपको बता दूं यह जो इन्हें सर्दार का टाइडल मिला हुआ न यह सर्दार का टैंटल इनके नाम तो वंओ महिलाओं के दुमारा दिया घाले हैं यानि कि इसे ये बाढ़ दोली के महीलाओं लिन लोगो पैले नाम से भी जाना जाता है अगर आपको इक लास अच्छी लग रही है को सभी बच driven कर दोबचो अगर अच्छी लग है तुन नहीं तो कुई बात इना अगला वर्जी तो तुम्हारी भीया हम तो तुम्हारी मर्जी पर चलते हैं भारत के पिरतम सिक्षा मंत्री कौन थे फर्स्ट एजुकेशन मिर्स्टर ओफ इंडिया भारत के पिरतम सिक्षा मंत्री कौन थे ना ही गुरु जी हम नहीं जानत है तो यह नहीं जानत ह जाथ जी यह कुंट आ जो अब लकलाम आजात जी यह रहे सिक्षा मंत्रीस ऑनद जाम आपके जामने अगला जवाल आपके के स्क्रीन पर रहा भारत के केंद्रिया मंत्री मंदल से इस्तीफा देने वाले पहले वक्ति कुंद है मतलब हम सिर्फ तुम्हें पहले-पहले ही बताने है यार ये कौन है इनका नामे तिवारी साब ये कह रहे हैं गुरुजी रिकोड़िर किलास है मुनी परसाद भाई अधर आई ने समझा यू बच्छो कुन सी किलास है पूजद आया करेसर रिको ये तो जोना क्या बोलते हैं थोड़ा सा एरिटेट कर रहे सवाल तो हाँ इनके लिए कोई ट्रिक लिकाड़ूंगा देखते हैं को योड ट्रीक होगी तो इनकी देखे बच्छो भारत के केंद्रिय मंदल से पहले वेक्तिक उन्टेश इस्तिफा दिया था अगर आप में से कोई ओस्यार बच्छा तो मुझे बताइए रहा कोई बच्छा बताइए इस प्रसंगे आएगा हाँ इनकी भूक भी करांगा कौन कौन सी हैं लेकिन मैं आपको यह बता दूं बच्छो इनका कौन थे तो यह थे आपके श्यामा पिरसाद मुकर्जी समझ रहो ना वो कौन ते श्यामा पिरसाद मुकर्जी थे जिनोंने इस्तीफा दियाता है देहान नकिएगा श्यामा प दूजरा इस प्रिसन का क्या आएगा बोलो भी अच्छा यह आपको तीन बाते और बताने अगर आपको पता है तो आपको बताना है थाल सैना दिवस कब मनाते हैं थाल सैना दिवस हम लोग कब मनाते हैं अगला आपको बताना है वायू सैना दिवस हम लोग कब मनाते हैं एक आपको बताना नो सैना दिवस हम लोग कब मनाते हैं इन तीनों के बारे में बताना बच्छा जरा इन तीनों के बारे में बताना दोस्तों झाल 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 दिवस को मनाते हैं ऑठ यह सवाल आपके जीडी में आ चुका है एक देकर थलसान अदिवस आपका 15 जनवरी को सेलीबरेट किया जाता है इनके सारे के सारे लिख भी टाइश कर ले सकते यह और यह तै प्रतम युसाना ज्बाइब वॉर्ट के बारत के प्रतम युसाना ज्बाइब बीजिए भॉल भीया नहीं के वाई उसना ज्बाइब युद यू आपको बताना है सरक्लास सिसे करेघा आए चलो बचार से करा देते हैं air marsal s mukharji sahab अगिला पुरिट देखो दोस्तों भारत के पिरतम नुसराणात यक्ष कोन थे भारत के पिरतम नुसराणात ध्यक्ष कोंधे तुलते चलिए अब्सें चलेंगे तुम कर विया मंडेशले चले तो पहिए यह को उन्द गुरुवर यह तह आपके वाइस एड्मिलर और डी क्तारी साभ अग्ला पॉइंट देखो दोस्तु पीर तम चीफ ओफ आर्मी स्टाप कोन बने थे प्ट्णाम सीफ ऑफ आर्मी पॉन बने दे इस हमने से सवाल पूछा है कि पीर तम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन बने थे फ़र्स चीफ और में स्टाफ कौन थे तो भ्याज ये कौन थे आपके अच्छी तरीक जानते हो राजिंदर सिंग जी अगला देखे बच्छो अगला सवाल देखे स्वतंद्र भारत के पिरतम चीफिन कमांडर कौन बने थे चलिए तोड़ा ते चलिए तो बच्छों आपको बता तूं यह कौन थे दोस्तों यह लिग लिए गाप जर्नल करिया पासाहब जर्नल करिया पासाहब थे दोस्तों चीफिन कमांडर आगला देखे पिरतम फिल्ड मार्सल कौन थे यह सवाल ऐसे हैं डारक लिए जो कई बार पेपर में पूचे जाते रहे हैं और आप लोग आके बोलते हैं यार हमें पढ़े तो हैं लेकिन समझ में यारा कहां पढ़ें कैसे पढ़ें लेकिन समझ में नहीं आ रहा इसलिए मैं कहता हूँ जब भी में जोवी टोपिक कराया करूं बेटा और ओम प्रिकाजी आप डेलिया यह आपका प्रिकाज़ रहे हैं तो यह कून थे बच्चो यह थे आपके जर्नल मोनिक सो जर्नल मोनिक सो अगला देखिए लोग सभा के पिर्थम अध्यक्ष कुन थे लोग सभा के पिर्थम अध्यक्ष कून थे बोलो भाया हां record वे अच्छ है मिल जायएगा आपको परिसान मत कोई बात ने जल्दी आजाओ आकास कुमार मैंने आप से पूछ एक सवाल कि बताई ये पिर्तम लोगसभाद द्यक्ष कूंदे देखिया आपको बता दू हमारे देशों जो पहली लोगसभा बनी थी वह 1951-52 में बनी थी यानि कि पहली लोगसभा बनी थी वह 1951-52 में बनी आप समझते हैं और लोगसभा में क्या था बेरे प्यारे सातियों आपको बता देना चाहता हूं लोगसभा में एक अध्यक्ष होता है जिसको हम लोग बोलते हैं बच्चों जीवी मावलंकर जीवी मावलंकर बोलते हैं दोस्तों ये बात आप ध्यान रखना हम क्या बोलते कि पिर्थम महीला अध्यक्षकून थी लोग सभा की पिर्थम महीला अध्यक्षकून बनी थी बच्चो लोग सभा की पिर्थम महीला अध्यक्षकून बनी यह बताना लोग सभा की पिर्थम महीला अध्यक्षकून बनी थी यह बताईगा अरे लाइव किला से कोई रिकोड़ कुंति ये बताओ जारा लोग सभा की पहली महिला द्यक्ष कुंति वीडियो को तोड़ा लाइक वाइक कर दीजेगा वो ती बच्चो मीरा कुमार कुंति मीरा कुमार और अगर मैं आप से पूचो दूसरी महिला कौन है दूसरी महिला कौन है बच्चो अगर मैं यह सवाल अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि लोग सभा के वर्तमान अध्यक्ष्कून है लोग सभा के वर्तमान अध्यक्ष्कून है यह बताना क्या होगा ओस लोग कि लोग सभाक वर्तमान अध्यक्षyn है बुला लोग मए बुवा जी को जल्दी बिलाइएगा लोग्षभाक के वर्तमान अध्यक्षवन याफ पूपा जी तो आगे तुमारे बोलो भी जल दिसे लोग सभा के पिर्था मत्यक्षोन है तो भीया जी आपको बता दूँ लोग सभा के यह ओम बिरला जी है को नवाचो ओम बिरला हद करने के यार पूपा-पूपा ठीक है हमेचा पूपा अरे पढ़ाय ज्यान दो चलिए त अगला मैंत करे लिक भारत के प्रतं मुक्य चुनावाई तो बैटा है यह आपके अनुछ्य नमबर 324 में आता है अगर मैं चुनावाय कि बात करूं तो 324 से लेकर 329 तक चुनावायो गाता है पहला सवाल तो यह सुन ली जेगा और दूसरा सवाल आपको बता दूरा सवाल आप सुनली जेगा रवी कुमार सर्मा यहां देखो 324 से 333 सखाता है पहला सवाल मुझे यह बत दाओ मत दाता दिवस कम मनाते हैं मत दाता दिवस हम लोग कम मनाते हैं वोटर डे हम लोग कम मनाते हैं पहला सवाल दूसरा सवाल आपको बताना है बेटा पहले तो सू कुमार सेंते सब को पता है कूंते सू कुमार सें सहा पहले बने हैं ठीक है और मत दाता दिवासम लोग का मनाते हैं तो जिसको ना पता वो लिख लिजे को गुरूर इने 25 जन्वरी को मनाते हैं 25 जन्वरी को हम लोग सा लिबरेट करते हैं देखो दोस्तों फिर से आपको बता दो अगर यही किलास ऑप्शन वाली होती और चाहिए ग्ल आगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा अजयों यह थे सुकुमार्स न्हिए पिर्थम मंख्य नयादीश कोन थे तो जली बता बताना फे है कि पैर्थम कौन थे एक ये की वर्तमान में कोन ऑफ जकूता मैं कि बताना है कि प्रिखन मुख्याहिस सद्राइखGona तरके जा रहा हूं कि मैं आपको आज के लास कहतं होने के तुरंद बाद ही पीडिया दे दूँगा ठीक है चलो बहुत सुरज कुमार जल्दी से बताइएगा आपको बता दूँ कि पहले मुक्य नियादीष जो थे तो प्यारे बच्चो पहले मुक्य नियादीष ते हीरा ल मैं पहले एक राजी गुरुजी वो तो धन्वंतरी थे एरे मांजाओ मांजाओ मेरे प्यारे लाड़ लो वो ते जस्टीज हीरा लाल जेकानिया यह रहे हीरा लाल जेकानिया जो हमारे पहले जज़ते मुक्य नियादीष ठीक है और अगले पूंट यह देखिए अच्छा एक बात और बताओ मुक्य नियादीष की सेलरी कितनी होती है मुक्य नियादीष की सेलरी कितनी होती है मुक्य नियादीष की अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि इनकी सेलरी कितनी होती है तो क्या जवाब आएगा आपका मुक्य नियादीष की सेलरी कितनी होती ज़रा बत रुपय कितने होती है 2 bankrupt अ 80,000 को तू लाग अ dé ganzen रुपय रुपय होती है चाइए और अनौर Запाण को किद आ रहा है कि बात के वो नियादिस बताइए जिनका जनम अरे 2,50,000 अन्य की होती है सेलरी पता नहीं कोई बात नहीं रसमें आप उने लिख लिजेगा स्वतंत्र भारत में जो जनमें है जिनका जनम हुआ है बेटा 29 सितंबर 1947 को बाबु वो कौन थे तो लिख लिजेगा ये थे आपके सोरे सोमी सोरे सोमी कपाडिया साहब जिनका जनम भारत के आजादी के बाद हुआ क्योंकि आप देख सकते हैं हमारा भारत आजाद हुआ 15 अगस्त 1947 को और बचोहिन का जनम हुआ है 29 सितंबर 1947 को यानि कि पहले ऐसे नियादीश हैं जिनका जनम आजादी के बाद हुआ हो आजादी कव है आपको बता लग गई और बेटा इनका जनम को भूआ ये भी तुमको पता लगया यानि कि आजादी के लग बल्ग वर तेड़ महीन बाद ये पैदा हुए है ठीक है अगला सवाल आपकी स् अंतर राष्टी नियादीश का कारिकाल के तना होता है इसका हैड ओफिस कहां पर है यानि कि इनका मुख्याल अपर है मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जो इंटरनेशनल कोट है इनका हैड को अपर है ये बताओ आहिए यह दोनों सवाल आपको बताने हैं अंतरा चे नियाले में पρείस्टम भारतिय नादीज कुन थे पहला जुथ सवाल दूसरा आपको बताना है मेरे प्यारे बच्चों कि इन में नादीज का करेकाल कि तरह होता है तीसरा refugee इनका है डोगाटर कहां पर है बताओ अब एक बच्छे निकाए आशीज ने चार साल एक ने का छे साल अभी तक किसी का सही नहीं आया वैसे दो का सही है मैं नाम नहीं ले पाया उनका उनका कमेंट स्थेज चलने की वज़े से बिटा कारिकाल होता है नूवर्स का जो चार व बताने की मुझे कोई आवसकता ना पड़ती और पहले नियादी इस कुंते भीया नागेंदर सिंग जी कुंते दोस्तों नागेंदर सिंग ते अगला देगे भारतिया राश्टिक आंगरेस के फिर ताम अध्यक्स कौन बने थे लफस्ट प्रेसिडेंट ओव दा इंडियन कि मेरे लिए मैं अगर आपसे को चूंकि भई ये आपके गुरु ने पूछा आपसे कि आप लाइक करेंगे ने करेंगे तो आप क्या करेंगे ने करेंगे मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बादा बच्चो बोलो दोस्त में आपसे कि बाद सब्च्चो कि बáo कि बाद सब्सक्ष आपसे कि बादा हूं कि बादरी आपसे अध्रिस्टाइब सत कर देंगे सब्सक्राइब को अपको बता तो सबसे पहले कांग्रेस कांग्रेस की स्थापना हुई 28 दिसमर 1850 को कब दोस्तों 28 दिसमर और 1885 को कांग्रेस की स्थापना के सिरे किसको जाता है तो इस्थापना का सिरे जाता है बिटा ए ओ हुम इनका पूरा नाम था एलन ओक्टोवियम हुम आप फिर सुन लिजेगा इनका नाम क्या था इनका नाम था ए ओ हुम का ही नाम होता है बिटा एलन ओक्टोवियम हुम य बाहत्तर लोगों ने भाग लिया था कितने लोगों ने बाहत्तर लोगों ने भाग लिया था अच्छा एक बात मैं सवाल आपसे पूछना चाहूंगा बैए 1885 से लेकर और 1947 तक कांग्रेस में कितनी महिला अध्यक्ष बने इस सवाल का जो बच्चा सही जवाब देगा उनका बुचा आपसे 4 5 अब मैंने आप से पूचा है कि हमारे στην में जब तक आजाद हुआ और गांग्रेस की स्थापना से कुल मिलाकर कितनी महिला अध्यक्ष बनी तो तुम्हारा जबाब आरा किसी का चार किसी का पांच किसी का अच्छ अरे आपको बता दूं बच्चे जवाब मन दो क्योंकि ओप्सन सारे गलत हैं कि ओप्षन सारे गलत हैं कुल मिला विस जिना नाम उत्व करता था सरोज्री मैं। एक हुआ करती थी 1933 में जिनका नाम तनेल निसेन गुपता ना इनके पहले कोई बनी ना इनके बाद में कोई बनी और यह ध्यान रखना महिलाएं बनी है आठ-8 साल के बाद एक महिला बनी है और तुम में जा आदे लड़कों का कट गया चलान अधी लड़कियों का चलान क्यूंकि तुम में जाद़े बच्चों का जबाबरास आठ-8 कोई महिला बनी नीए तीन महिला बनी है कब बनी है आपके सामने रख दिया अगला सवाल इस्क्रीन पर यह रहे यह रहे बचारे अगले देखिए भारती राश्टी कंग्रेस के पिरतम मुस्लीम अध्यक्ष को ते यह भी सवाल अच्छा है कि यह भी सवाल अच्छा है देखिए अगर मैं बात करूं आप से पूचे-गा पिरतम इसाई भी पूछ सकता है अगर आपसे यह पूचे कि पिरत रोदीन तयव जी यह कूछ ते ध्यान रखना यह थे बंधरुदीन तय अब जी ये बात आप अपने दिमाग में बिठा लो गूज बादरुदीन तयव जी अगला देखे अरे इंद्रा गांधी कौन है बच्छा यह इंद्रा गांधी अर सरुज्णी नयडिवाला पले में तो देख तो लूँ यह आज इनका दिमाग तो देख लूँ यह है इनका रहा में हैमन तो ओफिशल इन्हों ने कहा है गुरुजी गलत आप यह बताओ कि इंद्रा गांधी और सोन्य गांधी भी तो बनी है अरे प्यारे बच्चो वह आजादी से पहले नहीं बनी है मैं आज पहले देख भारती राजच्चे कांग्रेस के सम्मेलने में प्रस्ता पेस करने वाला पहला भारती कून था या पहला व्यक्ति कून था जरह बताईगा एक बार आज आजा देज जबाब आओ आओ दो जबाब आए तो प्यारे बच्चो आपको बता देना चाहता हूं वो लोग पैचानते और नहीं पैचानते मेरे बढ़ने जनकरी लेकिन फोटो देकर पैचान लिया करो इस बार नहीं फसे हम गुरुजी हाँ फस गये आप लोग अगला देखिए अरे बच्चो अगला फोटो देखिए नोबल प्रुषकार प्राप्त करने वाले पहले लेकिन समझ में बाबाजी समझ में नहीं आरा ममला अलेन बाबजी का नाम तो गया है एक बार आजा बताओ जल्दी से यह बाबजी का नाम तो बदेगोने इनको सबसे पहले भारत में नोबल पुरुषकार मिला है कब की बाद है 1913 में मिला है और छेत्र कुन सा था तो वो स्री लंका का और बंगला देश का तीन देशों का राष्टिकान ने लिखा है 1913 में नोबल पुरुषकार मिला है भारत में सबसे पहले नोबल पुरुषकार साहित्य के चितर में इनी कमिला है अगला सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा बच्चो अगला तब देखे भारत म साहब को मिला है 1930 में मेरे प्यारे विसाति हो अगला सवाल देखिए मैंसे से अवाड पारने वाले पिर्तम भारते कुंदे तोड़ा ते चलूगा बच्छों क्योंकि सवाल तो 40 थे मेरे पास मिनिट बचिए दस मिनिट बचिए दस इसे को यह था तो यह थे आपके आचारिय विनूबा भावे की जवाब करते हैं तो पुरुषकार प्राप्त करने वाले पहले भारते कूंते इस्टालिन पुरुषकार प्राप्त करने वाले कूंते दोस्तों यह लिख लिजे का सैफुदीन कि चलु साहब सैफुदीन कि चलु साहब अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर थोड़ा तेज चल देते हैं गोल्डन ग् जितने वाले फिर्तम भार्ते कुन थे बता ये गोल्डन ग्लोब अवार्ड जितने वाले फिर्तम भार्ते कुन थे ऐसा दूस्तों अपको बता यह कून थे आपके रहान सहाब यह गूंतर तो यह टहल आपके क्यों औरर रहे मान सहाब अगले सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा दोस्तों बता हे यह बारत रभात करने वह पैरता हरते कूंद है सब्सक्रीयिक गदाम् की we हुए कि बात बच्चे जो ठेट रिफरी कहानी कीं तरह जो कहांनी सुनना चाहते हैं इतियास के वो कितने बचेंग जल्दी से बताओ अगर आप पढ़ना चाहते हो तो सभी बच्चे का 9 9 a.m. लिख दो 9 a.m. सभी बच्चे की गुरुदेव हम इतिहास पढ़ना चाहते हैं तो सभी बच्चे बढ़ जरा 9 a.m. लिखेंगे मैं सुभन नो बच्चे इतिहास की थिवरी पढ़ाऊंगा कल से कितने बच्चे जरा मुझे बताइएगा मैं सभी का कमेंट्स देखना चाहता हूँ एक बार सभी बच्चे की लिखेंगे 9 a.m. अगर आप इतियास पढ़ना चाहते हो ठ्योरी के रूप में ऐसे नहीं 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 लिखो सभी बच्चे गुलाम बना के रख देंगे अगर अब दो साल महनत ना करी नहीं तो बारे साल तुम्हें महनत कर बारे घंटे तुम्हें काम करना पड़ेगा ध्यान रखना इतना बता रहा हूं तुम्हें मैं रश्चा से म्हां मर्णी तुम्हारी दोस्तों ये कूँन थे आपके डौक्टर सर्पंली राधा क्रश्नन जी ते जिनको मिला प्यारे साते आपको बता देना चाहता हूं न्यितको मिला है有點 संछाहरे मेरे चाहतीटि हो। भरत रतन से चौह सम्मानित प्रतम विदेसिय अगरिक ने मतलब विदेशि है वляति गुण देयं को क्या मिला हो जिन कोम नोबल पुरुषकार ना भारत रतन मिला हो वह कु dön thể यो आप को बताना है पूचाए भारत रतन से सम्मानित पिर्तम नागरीग वेक्ति कुन थे जरा बताओ ने इन परसुनों के देखकर अगर तुक्ष वाले सवाल उते तुमार्ट आप सवाल लिख लो खान अब्दुल गफार खान कून ते बच्छो खान अब्दुल गफार खान अब्दुल गफ अगला देखिए अगला सवाल ग्यान पीट प्रुषकार से सम्मानित पिर्तम भारते कून ते तो बच्चों यह थे आपके कौन आप लिग लिजेगा सिरे संकर कुरूप जिमें तोड़ते चलना उसमें का मैं आईसेस की परिक्षा में पास होने वाले पिर्तम भारते कून थे ? आईसेस की परिक्षा में पिर्तम भारते कून ते जिनों आईसेस की परिक्षा पास की थी जो अंग्रेद רिकीज ओंके समय हूआ करती ति आज जैसे आप जानते हैं प्रिक्षा होती हां इंडियन ए्ड़िशन शर्फिस लेकिन उस समय पर हुआ करते आपके युद्थ की परिक्षा है कि परिक्षा तो यह फिर को पार करने वाले पहले भाइनते जरो घुंथ है लुघ को सब्सक्राइब अब अबत्व आपको बता देना चाहता हूँ ये गूंद सब में पहुचने वाला पिर्तम भारते कुंद तो दोस्तों आप अच्छी तरीक जानते हैं यह कुन आपके तो राकेज सरमाजी ते अग्ला है कि इंवले से अरग दे इंगिलिह चैनल को पार्क करने वाले पिल्टों रहने वह नहीं उन्ह pyt आपके लिए कुछ इस्पेसल होने वाला है आपको तो अगर आप यह चाहते हैं कि देखे आपके जिया अच्छी हो जाए और जी आसमे अपना जो साइंस अनौ अलग टेज होता है इसा निकिश आप लोग तुम पढ़ लिए इस्टी पॉलिटी इग्नोमिक जोगर भी सब्सक्राइब करने के लिए आज आप कितना भी जरूरी काम क्यों ना कर रहे हो आज दो बजे जरूर जुड़े मैं भी जुड़ूंगा मैं भी लाइव रहूंगा दो बजे आप मेरे साथ फिर से जुड़ेंगे तेंक्यू ठीकिस तो बच्चों वो कॉंते साहब यह थे बताई भी यह पाक स्टेट तैरा की प्रत्यों गिता जीतने वाले प्रतम भारते कौन तो जल्दी चलो समय का अब है तीन मिनट बचिए मेरे पास में तो भाई यह कौन थे आपके यह लिग लिजे का वैदनात साहब यह कौन थे वैदनात साहब अगला देखो बिना ओक्स किस देश में पढ़ती है और इसकी उचाई कितनी है जरा बताना बच्व मांट एवरेश किस देश में पढ़ती है उसकी उचाई कितनी है बताना बच्व माउंट एवरेश्ट की देश में पढ़ती है और इसकी उचाई कितनी है तो जब भी देश का नाम पूचा जाएगा तो आप लिख लिजेगा देश का नाम था दोस्तो नेपाल के नाम है नेपाल और नेपाल में इसको सागर माथा के नाम से जाना जाता है किसके नाम से साग अगर माता के नाम से जना जाता है अगर इसकी उचाई की बात करें तो उचाई बेटा इसकी आठ हजार 848 मीटर है यह द्यान रखना अगला देखिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा बचो भारत का पिर्थम बिर्मन करने वाला पिर्थम चीनी यातरी कौन था तो अंग्रे जी यातरी कौन था बेटा उसका नाम बताईएगा कैप्टन होकेंस था क्या साथ टामस रोते क्या कौन थे बच्छों बताईएगा जरा मुगल दर्वार में देखिए अगर मैं मुगलों की बात करूँ तो आप अच्छी तरीके जानते हैं कि 1526 से लेकर 1857 तक भारत में कौन रहे हैं और अंतिम उगलबासा कुन थे तो पहले का नाम था बच्चो आप सभी जहनते हैं बाबर कौन था बाबर और अंतिम का नाम था भाहदूर साहा जफर ह जफर ये दोनों पोई। लिग लिएए पहले का नाम बाबर था और अंतिम पर ये रहा बहादूर साह जफर यह दोनों पॉइंट लिग लिजेगा पहले का नाम बाबर था और अंतिम का नाम बहादूर साह जफर था अगला सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा मेरे प्यारे बच्चो अगला देखिए भारत आने वाले पिर्थम राष्टपती कोन थे बारत आने वाले पिर्थम राष्टपती कोन थे जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अमेरिका के राष्टपती का कारेकाल होता है पांच वर्स अमेरिका के राष्टपती का कारेकाल कितना होता है पांच वर्स हो एक व्यक्ति क्त रहर राश्ट्पति बन सकता है अमेरीका में एक व्यक्ति कितनी बार रास्ट्पति बन सकता है चाब बताना अमेरिका में एक व्यक्ति कितनी बार राश्ट्पति बन सकता है तीन भार चार भार पांच भार शेवर बता ही जरा तीन भार चार भार पांच भार शेवर कितनी बार बन सकता है अमेरिका में कोई विक्ति कितनी बार राश्ट्पति बन सकता है तो गदे वाली बात मत अब पहले तो यह बताओ कि आज की किलास कैसे लगी PDF चाहिए तो ओफ-लाइन कमेंट्स कर दीजगा इसकी पीडियफ आपको अविलेबल करा दूँगा और सुबह नोबजे इतियाज की किलाज चले कि महां जरूर जुड़ियेगा सबसे पहले आप मुझे यह बताओ मेरे दो दो आज की किलास आपको अच्छी लगी होगे उमीद कर रहा हूं अगर आप लोग मेरे साथ जूड़ना चाहते हो जैसे दिल्ली पुलिस का मैं इस्पेसल बैच पढ़ा रहा हूं सुबह नोबजे आप दिल्ली पुलिस में जूड़ना चाहते हो या फिर बच्चों MTS में मेरे साथ जूड़ना चाहते हो तो एक मिनिट का आपका समय लूँगा और मुझे बताइए गजरा बच्छो देखिए आपको क्या करना अगर आप मेरे साथ छसल वाले बच्छों से बात कर रहा हूं एक कर लिए और सलेक्ट आपने और जैसे आप और सलेक्ट रहें तो एससी पर आ जाओ यहां लिखा एससे सी एस असल है चसल आप सी एससल को सलेक्ट कर लो बटा तो यह जो की है अगर आप यहां जाकर क्या करेंगे कोड यूज़ करते हैं वाई 367 जैसे आप यूज़ करते हैं तो तुरंत यह आपको 990 रुपे का मिल जाएगा टियर फ़र्स्ट और टियर सेकेंड दोनों की तुरियर हो जाएगी लो जी मालिक बच्चो अभी तुम्हें थोड़ी दिर पहले हमने बताया था कि अभी जैसे में क्लास करूंगा तुरंत आपको दूसरे वाले सेसन में आना है जहां पर मैं खुद लाइव रहूंगा वह सेसन कौन सा होगा यह भी मैं आपको बता दूं एक जीस की जो आपकी स हम पूर्ण तयारी हो जाए वह आपको अभी मातर पांच मिनट बाद हम लोग जुड़ रहे हैं दूसरे इवेंट में ठीक है इसका वह लगा दूसरे तक तो बच्चो आपने क्या करना है यह बैच आप लोग पर्चेस करेंगे मैंने बता दिया है इस पैसल एक दिल्ली प पर आजाओ और अगर मैं बात करूं दिल्ली पुलिस यह रहा दिल्ली पुलिस बच्चो दिल्ली पुलिस का बैच यह आपका 16 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है अगर आप लोगों ने अभी तक अपने एन्रोल ना किया हो तो फटाफट एन्रोल कर लिजेगा यह बैच अ जितनी भी स्टेट पुलिस की वेक अती हैं उन सब में मैं बैस्ट मानता हूं धिल्ली पुलिस से एक में नहीं हो ती हैं यह सेंटर गोर्मेंट वाली है मैं शलीगर मनता हूं लेकिन वलीट में ही रहेंगे भी दिल्ले अभी जैसे हमारी क्लास कटम होगी दो मिनट बाद हम लोग इक प्वुक लौन्च कर रहे हैं बच्चो क्या कुछ अब को नहीं करना दोस्तों आपको कुछ नहीं करना Google पर सोरी यह जाए और यह लेको को कि अ कि बचादे को कौन सी किलास की मैं बात कर रहा हूं यह देख रहा एक मिनिट मैं किस किलास की बात कर रहा हूं जरा देखिएगा यह लाइब में आजागा ना यहां पर मतलब अब यहां से एक चलाज को छोड़ियो और वहां पाईएगा हम तुरंत उस क्लाज में लाई बारे तो ठीके बच्चो तैंक यू दने बाद नमस्कार जल्दी से सभी बच्चे जुड़ जाएगा उसको सुरू करो